वो कीपिंग कर सकता है, वर्ल्ड कप खेल सकता है, वो फिट है। हम बात कर रहे हैं ऋषभ पंत की। दरअसल बीसीसीआई ने ऋषभ पंत को आधिकारिक तौर पर फिट घोषित कर दिया है। पंत की फिटनेस की खबर ने उनकी टीम दिल्ली कैपिटल्स के कैंप में खुशियां बिखेर दी हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ऋषभ पंत का बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज फिट घोषित होने का मतलब ये है कि वो दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी करते हुए नजर आ सकते हैं। आपको बता दें कि आखिरी बार 25 दिसंबर 2022 को क्रिकेट मैदान पर ऋषभ पंत उतरे थे। उसी साल 30 दिसंबर को उनका एक्सीडेंट हो गया था। इस हादसे में उनके दाएं घुटने में गंभीर चोट आई थी। एंकल और कलाई में भी फ्रैक्चर हुआ था। चोट से उभरने के लिए ऋषभ पंत को सर्जरी करानी पड़ी। इसके बाद तकरीबन 14 महीने तक रिहैब करना पड़ा। तकरीबन दो महीने पहले से पंत ने बैटिंग और विकेट कीपिंग की प्रैक्टिस शुरू कर दी थी। उन्होंने कुछ अभ्यास मैच भी खेले और अब बीसीसीआई ने भी उन्हें फिट घोषित कर दिया है। बीसीसीआई ने ऋषभ पंत के फिट होने की सूचना ट्विटर हैंडल पर शेयर की है। इसमें कहा गया है कि पंत को विकेट कीपिंग बैटर के तौर पर फिट घोषित किया गया है। ये इस बात का भी संकेत है कि ऋषभ पंत दिल्ली कैपिटल्स में बतौर कप्तान ही वापसी करेंगे। कुछ दिन पहले टीम के कोच रिकी पॉन्टिंग ने भी कहा था कि पंत बतौर कप्तान वापसी कर सकते हैं। शर्त यह है कि उन्हें पूरी तरह से फिट होना होगा। साल 2023 में दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी डेविड वार्नर ने की थी। ऋषभ पंत की खेलों की बात करें तो ऋषभ पंत ने आईपीएल में अट्ठानवे मैच खेले हैं, जिसमें उनके बल्ले से 2838 रन बनाए हैं। वहीं पंत ने 33 टेस्ट में 2271 रन बनाए हैं। इसके इतर 30 वनडे में उनके बल्ले से आठ सौ पैंसठ रन निकले हैं। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के छियासठ मैचों में नौ सौ सत्तासी रन बनाए हैं। IPL 2024 अब करीब आ रहा है। 22 मार्च से इसका आगाज होगा। बता दें कि इस साल का पहला मैच आरसीबी और सीएसके के बीच खेला जाएगा।